Hi Friends, मैं हूं Dr. राजशरी सिनापती आज हम देखते हैं कि Pregnancy में कौनसे सारे टेस्ट ज़रूरी है और ये क्यों ज़रूरी है सबसे पहला टेस्ट हम करते हैं Pregnancy में वो है Urine Pregnancy Test जो हमारी Pregnancy कंफर्म करती है कभी-कभी pregnancy test doubtful हो तो हम βिटा XCG नाम की blood test भी pregnancy confirm करने के लिए कर सकते है हम pregnancy usually 3 stage में divide करते है पहले 3 मेने, तुसरे 3 मेने और last 3 मेने ये हर trimester patient के लिए और बच्चे के लिए ज़रूरी होता है पहले 3 मेने में pregnancy test confirm होने के बाद हमें एक सोनोगाफी करवाना ज़रूरी है ये सोनोगाफी क्यों इतना चल्दी करना है इसलिए करना है कि pregnancy एक बच्चा है कि twins है क्या pregnancy uterus के बाहर नली में तो नहीं है मतलब ectopic pregnancy को नहीं है क्योंकि ये ectopic pregnancy जान लिवा हो सकती है कभी हमें ये भी दिखता है कि बच्चे में heart bit आई की नहीं आई छे हफते में बच्चे की heart activity सोनोगाफी में हम detect कर सकते है कभी mist abortion तो नहीं है क्योंकि हिमोगलोबिन हमें दिखाता है कि patient pregnancy के लिए fit है की नहीं वो एनिमिक तो नहीं है उसका हिमोगलोबिन कितना है एटलिस 12-14 ग्रैम हिमोगलोबिन पेशन में होना जरूरी है यदि नहीं है तो आपकी डॉक्टर आपको सलह देंगे आप डायेट इंप्रूब कर सकते हो तो प्रेगन से आपकी स्मूज चले दूसरी टेस्ट होती है टोटल WBC काउंट उसमें समझता है कि आप में कोई infection तो नहीं है या कोई sickle cell या ऐसे कोई periference में डिजिस तो नहीं आ रही है हम ब्लड ग्रूप करना बहुत important है ब्लड शुगर हमें समझता है कि प्रेगनसी में डिजिस तो नहीं है बहुत सारे patient को प्रेगनसी में डिजिस आ सकता है जो प्रेगनसी के बाद डिजिस चला जा सकता है जिसे कि ब्लड प्रिशर है और एक टेस्ट हम कर सकते है है HIV, VDRL जब डॉक्टर हमें यह टेस्ट लिखके देता है हमें लगता रहे यह क्यों टेस्ट कर रहे है है HIV, VDRL, HBS-AG यह यह जो होती है यह mandatory होती है क्योंकि यदि कोई infection है आपको यह आपके गैस करनी है urine routine test यह urine routine test इसले करनी होती है कि pregnancy में अपनी immunity कम होती है तो pregnancy में urine infection हो सकता है तो urine routine में infection की jahnकारी हो सकती है thyroid test भी हमें करना ज़रूरी है क्योंकि thyroid disorder ज़्यदी pregnancy में हो तो pregnancy में बच्चे या मा और ना को टलिफ हो सकती है यह हम जल से सब्सक्राइब करते हैं, तो प्रेग्नेस से अपनी स्मूज जाती है, इलें टु 13 विक्स में भी हम सोनोगाफी कर सकते हैं, यदि हमें डाउट हो कि जेनेटिक अपनामलिटी जैसे डाउन सिंड्रूम नहीं है ना, सोनोगाफी में नकल ठीकनेस जो होता है, वो हम सस्पट कर सकते हैं कि कोई अपनामलिटी तो नहीं है, दुसरी जो स्रूनोगाफी करनी है, वो हमें 18 तु 20 विक्स में करनी चाहिए, यह क्यों करनी चाहिए, क्योंकि इंडिया में लिगल अबॉच्चिन तु 20 विक्स तक ही कर सकते हैं, यदि हमें बच्चे में कोई हम detail abnormality scan करते हैं, ये second trimester में हमारे hemoglobin popis repeat करना चाहिए, urine भी repeat करना चाहिए और glucose tolerance test होती है, ये इसलिए करनी चाहिए कि कभी-कभी, ये second trimester में मतलब बीच के तीन मेहनों में कभी-कभी diabetes मदर को आ सकती है, या suppose अपना blood pressure बढ़ गया है, तो doctor आपकी uric acid या liver function test ये test भी कर सकते हैं, लास्त तीन मेहने, ये लास्त trimester भी बहुत important होता है, आप interval growth के लिए doctor आपकी sonographie कर सकते हैं, सो नोगाफ में देखते हैं कि amount of liquor मतलब अंदर पानी कितना है, बच्चे का growth हो रहा है कि नहीं, बच्चे का वजन बढ़ रहा है कि नहीं, आपका placenta, या खेडी जो होती है या वार बोलते है उसको, ये उसकी position क्या है, ये उपर के बाजू में है क्या नीचे है, कैसे क्या होती है कि बच्चे को अधिख कम तो नहीं हो रहा है तो नहीं हो रहा है, ये अधि ul Sep हम य मतलब वार जांगी होती है कि उसने के प्रप्राल्सिकीशन हो के, श्मकष प्राभलम हो रही है Ett है या अँ अन्दर कुछ internal by-ding तो नहीं है, कि इस अब जानकारी हमें ला डियंके मेने में अर वीक आपकी एनेस टी यानि नॉं स्ट्रेस् टेस्स भी डॉक्टर करता है इसने मालूम होता है कि बच्चा अंदर कैसा है बच्चे की मुमेंट कैसे है बच्चे का Height Bit कैसे चल रहे हैं विदर Acceleration हो रहे हैं की नहीं इसे हमें बच्चे की Well-being समझती है जब हमारा Contractions आता है यानि लेबर पेंग चल यहाते हैं तभी Contractions Stress Test मतलब Deliverth के Th débwers जब हम जाता है तब बच्चे के Heart stiffness किसे चल रही है बच्चे को फिटल डिस्टस तो नहीं है ना, मतलब बच्चे के जान को खत्रा तो नहीं है ना, यह सब हम डिटेक्ट प्रेगनस्य के दौरान, नॉर्मल लेबल के दौरान कर सकते हैं I hope, यह जानकर यह आपके लिए उप्योगी हो Thank you so much